हेलो फ्रेंड्स, क्या आप जानते हैं कि ये stone leprosy वर्ड कहाँ से आया है और ये कहाँ पर यूज़ किया जाता है और या किस घटना को stone leprosy बोला जाता है? जब जान लीजिए, जब अम्लीय वर्षा की वजह से ऐतिहासिक इमारतों या ऐतिहासिक मूर्तियों का क्षरण होता है, यानी कि वो संक्षारित होती हैं, तो इस घटना को stone leprosy वर्ड का नाम दिया गया है। तो इसके मुख्य घटक क्या होते हैं? इसके मुख्य घटक होते हैं सल्फर डाइऑक्साइड और नाइट्रस ऑक्साइड होते हैं, जो कि पानी के साथ मिलकर नाइट्रिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड H2SO4, HNO3 ये दोनों का निर्माण करते हैं। तो वर्षा के जल में जैसा कि आप जानते हैं पानी ही होता है, तो उस पानी के साथ मिलकर ये दोनों जो तत्व होते हैं, मतलब ये तत्व आते कैसे हैं? ये प्रदूषण की वजह से आते हैं और ये हमारे चारों तरफ के वातावरण में क्या होते हैं, फैल जाते हैं, जमा हो जाते हैं। और जब वर्षा का पानी जब गिरता है हमारे वातावरण में और इनके साथ मिक्स होता है तो ये एसिड फॉर्म कर लेते हैं, जिनका नाम मैंने बताया सल्फ्यूरिक एसिड और नाइट्रिक एसिड। इन दोनों जो एसिड होते हैं उनका ये निर्माण कर लेते हैं और ये जब इन इमारतों या मूर्तियों पर गिरते हैं तो इनका क्षरण होना आरंभ हो जाता है। तो इसी को हम क्या कहते हैं, stone leprosy बोला जाता है। और ऐसा माना जाता है कि सीजन की पहली बारिश जो होती है वो क्या होती है, वो acid rain यानी कि अम्लीय वर्षा होती है, क्योंकि ये वातावरण में जमा रहते हैं और पहली बारिश के साथ गिरते हैं और एसिड का निर्माण करके ये ख़त्म भी हो जाते हैं उस समय, थोड़े समय के लिए, फिर धीरे धीरे फिर जमा हो जाते हैं। तो इस तरीके के क्वेश्चंस हमारे CTET के एग्जाम में पहले देखे गए हैं और हो सकता है इस बार भी आपको देखने के लिए कुछ फैक्ट्स मिले या इस तरीके के क्वेश्चंस मिले। तो इस तरीके के फैक्ट्स को समय समय पर जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और इसी बार ही अपना CTET का एग्ज़ाम क्लियर करके आइए दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।